हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को The Pace for Livingby-RC Hutchinson पढ़ाने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं और सबसे पहले ऑथर के बारे में जानेंगे। ऑथर का नाम है रे कोरिटन हचिनसन, ए ब्रिटिश नॉवलिस्ट। ये एक ब्रिटिश नॉवलिस्ट है। Exhibits an exceptional flair for touching the sensitive issues of the contemporary society with all its contradictions and paradoxes. और करते क्या थे तो जिस पीरियड में ये जी रहे थे, जिस एज में, उस एज में जितने भी सेंसिटिव मुद्दे वगैरह थे उनके सोसाइटी में, उन सब के ऊपर ये कुछ ना कुछ लिखा करते थे। भले ही विरोधाभासी घटनाएँ या बातें ही क्यों ना हो, उन सब चीज़ों को ये अपने कहानियों में लिख देते थे। In The Pace for Living, R C Hutchinson captures the agony of modern man. Pace for Living में ये क्या करते हैं तो इस कहानी में वो जो मॉडर्न मैन है उन, उनके समय का, उसके दुख दर्द को बयां कर रहे हैं। He brings out how the fast movement of man, things and objects, मतलब कि वो क्या करते हैं तो जो मूवमेंट है, फास्ट मूवमेंट किसका, व्यक्ति का, चीज़ों का या ऑब्जेक्ट्स का, ठीक है, ये किस तरह से हर्ट करता है, hurts the normal rhythm and exerts undue pressure on man, women and children. मतलब फास्ट मूवमेंट किस तरह से हमारे लाइफ को, चाहे वो मैन हो, वुमेन हो या चिल्ड्रन हो, सबके ऊपर एक क्या करता है, प्रेशर डालता है, सबको दुख पहुंचाता है, किस तरह से नॉर्मल लाइफ को जो है वो किस तरह से डिस्टर्ब करता है, इस चीज़ को ये कहानी डील करता है। The Pace for Living. I saw a play in Dublin not long ago in which the chief character was an elderly corn merchant in a small Irish country town. यहाँ पे बता बता रहे हैं ऑथर कि इन्होंने जब ये डबलिन गए थे तो वहाँ इन्होंने एक प्ले देखा था, एक नाटक देखा था। यहाँ प्ले का मतलब हो गया नाटक। तो ये ज़्यादा समय पहले की भी बात नहीं है, हाल ही की बात है। तो उसमें क्या था, तो उसका जो मुख्य कैरेक्टर था, चीफ कैरेक्टर मतलब मुख्य पात्र उस कहानी का, वो एक एल्डरली कॉर्न मर्चेंट था, मतलब एक वृद्ध व्यापारी था, कॉर्न का फसल वगैरह का जो है वो व्यापार करता था। In a small Irish country town, कहाँ तो एक छोटे से आयरिश कंट्री टाउन में। He was a man of many anxieties. His heart was dicky, his nephew was cheating him, his wife had the fantastic notion of spending euro ten on a holiday. अब ये कैसा इंसान है तो बहुत सारी एंजाइटीज़ का इंसान, मतलब इसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही होती है, बहुत सारी चिंताओं का ये चिंताओं से घिरा हुआ होता है। उसका जो नेफ्यू होता है वो चीट कर रहा होता है उसको, उसका हृदय भी बहुत कमज़ोर होता है। डिकी हर्ट का मतलब हो गया कमज़ोर हृदय। उसकी वाइफ भी जो है वो बहुत खर्चीली थी, हॉलीडे होता था तो टेन यूरो ऐसे ही उड़ा देती थी। Altogether the pace of life was getting too much for him. और कुल मिला के कहा जाए तो जो पेस ऑफ लाइफ है, मतलब जीवन की जो रफ्तार है, वो बहुत ज़्यादा हो रहा था उसके लिए, was getting too much for him. And in a moment of despair, और जब कभी भी वो टेंशन में होता, चिंता में होता, तो वो क्या करता, he uttered a great cry from the heart, वो अपने हृदय से बहुत चीख करके बोलता, they tell me there is an aeroplane, कि लोग कहते हैं कि एक एरोप्लेन है, now that goes at thousand miles an hour, जो एक हज़ार मील की यात्रा जो है एक घंटे में तय कर लेता है। Now that is too fast, और ये बहुत फास्ट है। ये इस लाइन को अपने लाइफ से कनेक्ट करता है और कहता है कि मेरा लाइफ भी इतना ही फास्ट हो गया है जितना कि ये एरोप्लेन है। फॉर मी, अब आते हैं राइटर कहानी के ऊपर आते हैं। For me that was the most enchanting line in the play, कि मेरे लिए वो जो लाइन है, कौन सा line, there is an aeroplane वाला लाइन, ठीक है। तो ये लाइन राइटर को बहुत ही इंचेंटिंग लगता है, मतलब मंत्रमुग्ध कर देने वाला। The man's complaint was so gloriously irrelevant to his own situation and besides being comic it struck me as a perfect illustration of the way Irish get at subtle truths by the most unlikely approaches. You saw what the old fool meant. यहाँ पे गौर से समझिए कि राइटर कहते हैं कि ये जो आदमी कंप्लेन करता है अपने लाइफ के बारे में कि उसका लाइफ जो है वो एरोप्लेन की रफ्तार की जैसा हो गया है, तो ये तो उतना तालमेल तो नहीं खाता है दोनों चीज़ में, अगर आप कंपेयर करेंगे तो दोनों एक जैसा नहीं लगता है। तो इस कारण से राइटर ने यहाँ पर उसको ओल्ड फूल कहा है, बूढ़ा मूर्ख कहा, कहा है कि ये व्यक्ति जो है अपना जो लाइफ है उसको सही तरीके से जो है एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है इस लाइन के थ्रू। तो यही कारण है कि इनको जो है ये लाइन बहुत ही मतलब अट्रैक्ट करने वाला लगा। ये लाइन थोड़ा कॉमिक तो था ही, वही कहा गया है कि बिसाइड बीइंग कॉमिक, मतलब यहाँ पे बीइंग होगा तो कॉमिक मतलब कि हंसाने वाला इसको लगना चाहिए था राइटर को ये लाइन, लेकिन वैसा ना लग करके इनको ऐसा लगा कि आयरिश में जो लोग होते हैं वो सभी ऐसा ही सोचते हैं, इसी तरीके से वो जो है अपने लाइफ को किसी भी इररिलेवेंट चीज़ों से जोड़ देते हैं।
Not that I have any dislike of rapid movement. आगे कहते हैं राइटर कि ऐसा नहीं है कि इनको रैपिड मूवमेंट से जो है कोई डिसलाइक है, खुद इनको पसंद नहीं है। I enjoy going in a car at ninety miles an hour. और इनको नब्बे मील की यात्रा जो है एक घंटे में कार में बैठ कर के तय करना पसंद है, लेकिन कब? So long as I am driving, जब तक ये ड्राइव कर रहे हों, and so long as it is not my car. और एक और बात कि जब तक ये उनका खुद का कार ना हो, दोनों कंडीशन होना चाहिए कि ये अपना कार नहीं चला रहे हों, दूसरे का कार चला रहे हो और वो भी बहुत स्पीड में है, तब इनको ज़्यादा मज़ा आता है। I adore the machines that hurl you about at Battersea. ये उन मशीनों को ज़्यादा पसंद करते हैं जो उनको बैटरसी की यात्रा जो है करवाता है। तो बैटरसी क्या है? ये एक डिस्ट्रिक्ट है, एक ज़िला है, कहाँ? तो साउथ वेस्ट लंदन में। To dine in London and lunch in New York next day seems to me a most satisfactory experience. और लंदन में डिनर करना या न्यूयॉर्क में जाके लंच करना, ये इनको बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री लगता है लाइफ में। I admit it excludes all the real pleasures of travel, the sort of fun you get from a country bus in Somerset or Spain. Somerset और स्पेन जो है ये जगह का नाम है। तो अब सुनिए गौर से, ये कहते हैं कि ये एडमिट करते हैं, इस बात को मानते हैं कि जो फास्ट मूवमेंट वाला जो भी मशीन वगैरह जिसमें बैठ के हम यात्रा करते हैं उसमें उतना मज़ा नहीं आता है जितना कि आप किसी कंट्री बस में, गांव वाले बस में जो है बैठ करके मज़ा लेते हैं। जैसे समरसेट में कोई बस चलता है या स्पेन में चलता है, या फिर मान लीजिए हमारे कंट्री में अगर कोई गांव वाला एरिया है वहाँ पे बस में बैठ के जो यात्रा कीजिएगा तो जो आनंद आपको मिलेगा वो आपको किसी हाईवे पर फास्ट कार चलाने में भी मज़ा नहीं आएगा उतना। But it gives you a superficial sense of drama. लेकिन ये क्या है तो इससे आपको एक सुपरफिशियल सेंस मिलता है ड्रामा का, मतलब एक नाटकीय मज़ा मिलता है कि चलो हाँ इतना तेज़ में तो हम चला रहे हैं गाड़ी, उसका आनंद बस आपको मिलता है। It was a sort of excitement our ancestors had to do without. और ये जो एक्साइटमेंट हम कार तेज़ चलाने में महसूस करते हैं या हवा हवाई जहाज़ जो होता है उसमें बैठने में मतलब एंजॉय करते हैं, वो चीज़ हमारे एंसेस्टर्स जो हुआ करते थे, पूर्वज, वो नहीं कर पाते थे। उनको इन चीज़ों का हमेशा से लैक रहा है, कमी रहा है, तो उन लोगों ने इस चीज़ को एंजॉय नहीं किया। And we might just as well accept it gratefully. और हमें इस चीज़ को जो है बहुत ही ग्रेटफुली जो है एक्सेप्ट भी करना चाहिए। Now where is speed becomes speed becomes something unfriendly to me is where the mental activities of our time tend. अब यहाँ पे कहते हैं कि स्पीड इनको सबसे बेकार कहाँ लगता है, जहाँ पे मेंटल एक्टिविटीज़ की बात होती है, मतलब जब मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना हो, दिमाग लगाना हो, तो इस चीज़ में स्पीड जो है इनके लिए क्या होता है, अनफ्रेंडली हो जाता है, क्योंकि ये उतना तेज़ सोच नहीं सकते हैं जितना कि दूसरे व्यक्ति सोच रहे होते हैं। As they naturally do to follow the pace of the machine. तो यही चीज़ है कि जैसे कि मान लीजिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मशीन्स की रफ्तार को जो है फॉलो नहीं कर पाते हैं, उसी तरह से जो है किसी व्यक्ति का दिमाग ऐसा होता है कि वो दूसरे व्यक्ति के दिमाग के साथ जो है स्पीड में काम नहीं कर पाता है। तो यहाँ पे राइटर एक मुद्दा उठा रहे हैं सोसाइटी में, जो कमज़ोर दिमाग वाले लोग होते हैं उनके साथ क्या-क्या प्रॉब्लम होती है समाज में। तो इसी कारण से ये अपने आप को इस कहानी में एक कमज़ोर दिमाग वाले व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं। I speak with prejudice. आगे ये कहते हैं कि ये प्रेजुडिस के साथ बोलते हैं, मतलब प्रेजुडिस का मतलब क्या होता है गौर से समझिए, किसी भी चीज़ के बारे में पहले ही कल्पना कर लेना। तो इनका अपना कल्पना है, because I belong to the tribe of slow thinkers, क्योंकि ये खुद को अभी क्या कर रहे हैं तो स्लो थिंकर के ट्राइब में डाल रहे हैं, मतलब उस कैटेगरी में डाल रहे हैं जिसमें स्लो थिंकर्स आते हैं। Those who are cursed with l'esprit de l'escalier, मतलब कि वैसे लोग जो इस बीमारी से जूझ रहे हो। तो ये एक बीमारी का नाम है जिसमें लोगों का दिमाग बहुत कमज़ोर हो जाता है। People who light on the most devastating repartee about four hours after the party is over. और ऐसा यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि पार्टी ख़त्म हो जाता है उसके चार घंटे बाद तक भी जो है बात करते रहते हैं। तो ये इस तरह के लोगों में आते हैं। कौन? इस बीमारी से जूझने वाले जो लोग होते हैं वो। I am one of those who are guaranteed to get the lowest mark in any intelligence test because those test are test are all the ones I have come across seem to be designed to measure the speed of your mind more than anything else. अब आगे कहते हैं ये कि ये उन लोगों में से है जो गारंटी के साथ कहा जा सकता है कि अगर किसी इंटेलिजेंस टेस्ट में बैठा दिया जाए तो उनको सबसे कम मार्क्स आएगा, क्योंकि वो टेस्ट क्या करता है तो लोगों के मेंटल एक्टिविटीज़ को मापता है, मेंटल जो कैपेसिटी है उसको मापने के लिए बनाया जाता है, डिज़ाइन किया जाता है। Obviously we slow thinkers are terribly handicapped in the business of getting a living. आगे ये कहते हैं कि निश्चित तौर पे हम लोग जो स्लो थिंकर्स होते हैं वो टेरिबली हैंडीकैप्ड होते हैं। किस चीज़ में, किस क्षेत्र में, तो बिजनेस के क्षेत्र, किस बिजनेस में, तो गेटिंग अ लिविंग, मतलब कि अपना दिनचर्या चलाने में हम लोग बहुत हैंडीकैप्ड होते हैं।
But what I am thinking about just now, लेकिन जो अभी मैं सोच रहा हूँ, राइटर कह रहे हैं, is not so much the practical use of one's mind. ये सिर्फ किसी व्यक्ति के प्रैक्टिकल यूज़ के बारे में नहीं सोच रहा हूँ, इट्स यूज़ फॉर एन्जॉयमेंट, बस इसके एन्जॉयमेंट के लिए यूज़ को सोच रहा हूँ। मतलब राइटर बात कर रहे हैं कि माइंड का एक और यूज़ होता है एन्जॉयमेंट के लिए, तो ये उस चीज़ को कर पाते हैं, लेकिन मेंटल एक्टिविटीज़ वाली चीज़ों को नहीं कर पाते हैं। आगे ये कहते हैं as an example when I go to the cinema, और एग्जाम्पल के तौर पे जब ये सिनेमा जाते हैं, I find myself in a hopeless fog, तो ये एक होपलेस फॉग के सिचुएशन में पहुँच जाते हैं। ये होपलेस फॉग क्या होता है, गौर से समझिए। फॉग कहते हैं कोहरा को, और होपलेस मतलब कि जब कुछ समझ में नहीं आए, ऐसा कोहरा, बहुत घना। तो ये मतलब सोच विचार में पड़ जाते हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई फिल्म देख रहे हैं और अचानक से जो सीन आपके सामने आ रहा है उससे पहले वाले सारे सीन को आप भूल जाते हैं, तो ऐसा कंडीशन इनके साथ होता है। And after two और three minutes I have to turn to my wife for enlightenment. और क्या होता है तो हर दो तीन मिनट में ये भूल जाते हैं कोई भी बात, और अपनी वाइफ से फिर पूछने चले जाते हैं कि मतलब उस अपनी वाइफ के बग, जो उनकी बगल में बैठे रहती है उनसे वो पूछते हैं मुड़ करके उनके तरफ कि आखिर क्या बात है, मैं ये भूल चुका हूँ। आई विस्पर, ये फुसफुसा के बोलते हैं अपनी वाइफ से, is this the same girl as the one we saw at the beginning, क्या ये वही लड़की है जो शुरू में हम लोगों ने देखा था इस सिनेमा में। एंड शी विस्पर्स बैक, और वो वापस फुसफुसा के जवाब देती, विस्पर मतलब फुसफुसा के जवाब देना, no no there are three girls in this film, इस फिल्म में तीन लड़कियाँ हैं, a tall blonde, a short blonde and a medium sized brunette. एक लंबी है ब्लोंड, एक ये ब्लोंड जो होता है वो बालों के कलर को लेकर के कहा जाता है, भूरा ब्राउन वगैरह कलर के जो होते हैं। तो एक टॉल ब्लोंड है, एक शॉर्ट ब्लोंड है और एक मीडियम साइज्ड बर्नेट है। तो मीडियम साइज्ड मतलब कि छोटे साइज़ की है, तो एक टॉल हो गई, एक सबसे छोटी हो गई मतलब कि साइज़ में, और एक मीडियम साइज़ की हो गई। और बर्नेट भी जो है ये भी एक कलर होता है बाल का। Call them A B and C, इन सबको ए बी सी नाम दे दिया गया, मतलब टॉल वाली को ए, शॉर्ट वाली को बी और मीडियम वाली को सी कह दिया। किसने? तो उनकी पत्नी ने। The hero is that man who takes his hat off when he comes indoors. और हीरो वो इंसान है जो जब भी कभी भी सीन में अंदर आता है तो वो अपना हैट जो है वो नीचे मतलब कि निकाल लेता है।
He is going to fall in love with the girls B C A in that order. और जो भी लड़कियाँ हैं, हीरोइंस हैं, तीनों से वो प्रेम करने वाला है बी सी ए के क्रम में, in that order. And so it proves to be, और ऐसा होता भी है। तो ये फिल्म की कहानी यहाँ ख़त्म होती है और उसके बाद आगे बताया गया है there you have a mind which has trained itself to work in high gear. अब राइटर कहते हैं यहाँ पे कि आप लोगों के पास जो ब्रेन है उसने अपने आप को ट्रेंड कर लिया है हाई गियर में काम करने के लिए। मतलब कि जो पब्लिक है, आम पब्लिक, उनका दिमाग किसी भी लेवल पे काम कर सकता है, though as a matter of fact it can work in other gears just as well. और धीरे धीरे भी काम कर सकता है। जिन लोगों ने तेज़ी में काम करना सीख लिया, दिमाग से, दिमाग का यूज़ करना सीख लिया, वो धीरे धीरे भी दिमाग का यूज़ कर सकते हैं। But my point is that, लेकिन राइटर का जो पॉइंट है वो क्या है, most of my fellow patients, जो इनके जैसे जो पेशेंट्स वगैरह है इन द सिनेमा, सिनेमा में ही मान लीजिए, do think fast enough to keep up comfortably with rapid changes of scene and action. यहाँ पे ये जो पेशेंट वर्ड यूज़ किए हैं, फेलो पेशेंट्स, ये अपने साथ देख फिल्म देख रहे हैं जितने भी लोग हैं उस सिनेमा हॉल में, उसके लिए यूज़ कर रहे हैं कि ये लोग जो है मुझसे तो कम से कम ज़्यादा ही फास्ट सोचते होंगे और जो सीन वगैरह चेंज हो रहा है फिल्म में या एक्शन चेंज हो रहा है उसको समझ रहे होंगे। They think much faster than people did thirty years ago, और जो तीस साल पहले लोग सोचा करते थे उससे भी तेज़ सोचते होंगे। Possibly because those who do not think fast in the high street nowadays. और आगे कहते हैं ऐसा इसलिए भी होता है वो लोग इतना तेज़ सोच रहे हैं क्योंकि अगर कोई व्यक्ति इतना तेज़ न सोचे आज के डेट में तो क्या होगा, may not get another chance in this world to think at all, तो उसको दोबारा कोई चांस नहीं मिलेगा दूसरी बार सोचने के लिए।